तो यार सुबह सुबह देखिए एक बहुत शानदार न्यूज़ निकल के आ रही है Vedanta के बारे में। एक नहीं सॉरी दो तीन न्यूज़ ऐसी आ रही हैं जिससे कि आपको शेयर जो है बहुत ही अच्छा एक मूव दिखा सकता है और दिखा सकता है क्या बल्कि दिखाएगा। सोमवार को ही आप देख लेना कितना अच्छा रिटर्न देने वाला है। लेकिन देखिए उससे पहले यदि चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ऐसी वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहेंगी। साथ ही साथ कोई आप शेयर हमसे डिस्कस करना चाहते हैं तो वो आप हमसे बता सकते हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा, कोशिश करेंगे उस पर फुल डिटेल वीडियो एक बना दी जाए। तो देख लेते हैं। देखिए ये वाली जो न्यूज़ है एक, ये तो हमने पहले ही आपको बता दी थी, ये दो तीन दिन हो गए हैं इसे आए हुए कि ये जो भारत सरकार और Vedanta के साथ जो लड़ाई चल रही थी एक, जो इतनी बढ़ गई थी कि सुप्रीम कोर्ट में ये केस पहुंच गया था। उसमें क्या हुआ था कि Vedanta जो है, सॉरी भारत सरकार जो है, ये Vedanta की एक रिफाइनरी है यहाँ पर, कहाँ, बाड़मेर राजस्थान में, इसमें 10% का रेवेन्यू में एक शेयर चाह रही थी, लेकिन Vedanta ने इसको मना किया कि हम नहीं दे पाएंगे। तो ये जो केस है ये चला गया सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट ने एक शानदार एक फैसला Vedanta के पक्ष में दिया है, जिससे कि आपको कल भी तेज़ी देखने मिली थी और अब जो है अब और भी तेज़ी आपको इस शेयर में देखने को मिलेगी। और साथ ही साथ देखिए अगर डिविडेंड की बात करें तो डिविडेंड अभी नहीं मिलेगा, डिविडेंड मिलेगा मार्च या अप्रैल में, ये पहले ही बात आ चुकी है कंपनी की साइड से, तो डिविडेंड की अभी तो आप इंतज़ार ना करें क्योंकि मार्च या अप्रैल में ही मिलेगा। देखिए Vedanta के जो वकील थे उन्होंने क्या कहा कि भाई ठीक है, अगर तुम 10% स्टेक लेना चाह रहे हो हमारे रेवेन्यू से तो हम इसे चलाने में असफल हैं, हम इसको फिर जो हमारी रिफाइनरी है ये गुजरात सॉरी राजस्थान में, इसको हम बंद कर देते हैं, इससे बढ़िया तो यही होगा क्योंकि हमें कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है, क्योंकि वहाँ से जो है कि कम से कम दस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू ये इकट्ठा करते हैं और उसका दस परसेंट अगर देंगे, एक हज़ार करोड़ सरकार को देंगे तो इन पर बचेगा क्या, इसलिए मना कर दिया। तो जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है उसने भी कहा कि नहीं भाई, भारत सरकार को कहा है कि ऐसा नहीं होगा, आप ऐसा नहीं कर सकते, तो फिर इसके बाद आप इसको फिर से इस पर विचार कीजिए। तो ये थी पहली न्यूज़ जो पहले भी हम बता चुके हैं। अब कर लेते हैं दूसरी बात। देखिए दूसरी जो न्यूज़ है ये तो बहुत ही शानदार होने वाली है। अनिल अग्रवाल जी ने, जो इनके सीईओ हैं, इन्होंने बोला है कि कुआं खुदेगा तो पानी सबको मिलेगा। और किस विषय में, देखिए सेमीकंडक्टर प्लांट गुजरात ले जाने के लिए बोले अनिल अग्रवाल जी, जो वहाँ लेके गए हैं। ये पहले क्या था कि ये महाराष्ट्र में बनना था, फिर ये महाराष्ट्र से ले गए गुजरात, तो इस पर बहुत ही कंट्रोवर्सी हुई। और देखिए बताया गया है Vedanta रिसोर्सेज और ताइवान की कंपनी फॉक्सकॉन, ये दोनों मिलकर सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले फैब्रिकेशन का प्लांट लगा रहे हैं और ये जो है गुजरात में लगेगा 1.5 लाख करोड़ रुपए के लागत से।
और देखिए इसमें बोला है कि वो तो लग ही रहा है, इसके बाद महाराष्ट्र में जो है गुजरात से भी बड़ा प्लांट लगेगा। अभी पहले वो बन जाए जो गुजरात वाला है, फिर इसके बाद महाराष्ट्र में लगेगा। तो आप सोच सकते हैं, और वो फिर और भी बड़ा होगा, गुजरात से भी बड़ा। तो आप सोच सकते हैं कितना प्रोडक्शन कंपनी करने वाली है आगे। और देखिए यहाँ आप देखेंगे तो अगले दो सालों में ये प्रोडक्शन शुरू कर देंगे। कई लोग कह रहे थे कि Vedanta का इसमें कोई रोल नहीं है, तो आप यहाँ देखें कि देखिए इस इवेंट, जो ये गुजरात में एक इवेंट हुआ, इस इवेंट में ट्वीट किया था कि भारत की सिलिकॉन वैली अब एक कदम और करीब आ गई है। राज्य सरकार के मुताबिक देखिए Vedanta, यहाँ पढ़िए आप, Vedanta जो है 945 अरब रुपए का निवेश करेगी। किसके लिए? डिस्प्ले मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाने के लिए और चिप बनाने के लिए अलग से यूनिट बनाएगी जिसमें 600 अरब रुपए का निवेश होगा। कुल मिला के ये जो है रहेगा रिलेटिव Vedanta से ही। जो लोग कह रहे हैं जी इसमें Vedanta का कोई रोल नहीं है, तो वो इसे ध्यान से देख लें। और देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि कंपनी ने तीसरी जो न्यूज़ है वो ये है कि देखिए डेढ़ लाख करोड़ रुपए का प्लांट महाराष्ट्र में लगाने की, ये तो खैर पढ़ ही लिया हमने पहले ही। और आपको दिखाते हैं कि Vedanta के जो अनिल अग्रवाल जी हैं चेयरमैन, इन्होंने कहा है कि अभी वह फंडामेंटल रॉ मटेरियल बना रहे हैं। इस पे गौर कीजिएगा, किस पे? इस टर्म पर फंडामेंटल रॉ मटेरियल बना रहे हैं। ये नहीं है कि बनेगा, बनेगा नहीं, बना रहे हैं। ठीक है, समझ रहे हो ना आपके, मतलब रॉ मटेरियल तैयार होने लग गया है, प्लांट में काम शुरू होने लग जाएगा। फिर जब वहाँ प्लांट शुरू हो जाएगा तो बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ कंपनी के लिए होने वाली है, बहुत अच्छा जनरेट करेगी एक रेवेन्यू ये, और बहुत फ़ायदे में आने वाले तीन से चार सालों में दस से बारह गुना, दस से बारह गुना आपको पैसा करके दे सकती है Vedanta. बहुत ही शानदार एक गुड न्यूज़ ये रही, और डिविडेंड तो मिलना है ही, इसके साथ डिविडेंड हमेशा देती है कंपनी। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।